आपको शुगर हो गई है, आप कहीं से भी सुनकर दवा खा रहे हैं, पर आपको उसका जो रिसर्च बेस पता नहीं है कि क्या उस दवा के ऊपर कोई रिसर्च हुई है कि आपकी शुगर को परमानेंट जड़ से ठीक कर सकती है कि नहीं कर सकती है। आपकी शुगर बढ़ती जा रही है धीरे धीरे, उस दवा से कुछ समय के लिए कंट्रोल हुई थी, फिर सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच तक आपकी शुगर पहुंच गई है। वेट आपका कम होने लग गया है, निगाह आपकी जाने लग गई है, पेट आपका बढ़ने लग गया है और कमजोरी खास करके पुरुषों में वीकनेस इतनी आ गई है, इनफर्टिलिटी, बांझपन जैसी दिक्कतें आ जाती हैं, खारिश शुरू होगी तो बंद ही नहीं होती है। और ख़ास करके शुगर में जो मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ, ये एक ऐसा इलाज है जिससे आपका शुगर तो नॉर्मल होगी होगा, आप शुगर तो ठीक कर ही लेंगे इस तरीके से, प्लस जो शुगर के आपके शरीर में नुकसान चल रहे थे, कोई दवा नहीं है जो आपके शरीर में शुगर को ठीक करने के साथ साथ शुगर के जो नुकसान चलते हैं आपके दिमाग के ऊपर, आपकी जो जनन अंगों के ऊपर, आपके वेट के ऊपर, आपकी नसों के ऊपर, आपकी आंखों के ऊपर, वो नुकसान गुर्दों के ऊपर, लिवर के ऊपर कोई दवा पूरी नहीं करती है। ये जो घरेलू नुस्खा है इसके अंदर आपने सिर्फ त्रिफला चूर्ण लेना है। दोस्तों त्रिफला चूर्ण के अंदर बहुत सारी रिसर्च हो चुकी है कि इसके अंदर ऐसे एंटीऑक्सीडेंट, ऐसे मिनरल, ऐसे विटामिन हैं जिनको लेने से सारा शरीर डिटॉक्स हो जाता है, शरीर खून पूरा साफ होने लग जाता है और इससे जो शुगर जैसी बीमारियां हैं वो तो कंट्रोल होती होती है, पर जो दूसरी दवाएं नहीं काम करती है कि आपका शुगर तो नॉर्मल हो गया, वो भी कुछ समय के लिए धक्के से कंट्रोल कर लिया, पर जो शुगर के साइड इफेक्ट हैं नॉर्मल होने के बाद पता लगता है कि इसके तो गुर्दे खराब हो गए हैं, डायलिसिस करवाना पड़ेगा, इसके तो ब्रेन में कैंसर जैसी दिक्कत आ गई है, इसके पेट में गांठ बन गई है, इसका लिवर फैटी हो गया है। तो ये अलामतें शुगर के जो साइड इफेक्ट है कोई दवा दूर नहीं करती है। तो इससे ये भी साइड इफेक्ट, ये H B A one C जिसको हम बोलते हैं कि तीन महीने जैसे टेस्ट है, उसको भी ये नॉर्मल कर देता है। बहुत ही बढ़िया रामबाण नुस्खा ये, और ये पूरा साइंटिफिकली अप्रूव्ड है। ये लेंगे आप, आपको लेते साथ ही आपकी जो शुगर है वो पूरे तरीके से ठीक होने लग जाएगी, आपको पेशाब बार बार जाना बंद होने लग जाएगा, खाना खाने के बाद वाली शुगर भी कंट्रोल होने लग जाएगी, खाली पेट जो एक सौ पचास से ऊपर चली जाती थी वो भी कंट्रोल होने लग जाएगी, वेट भी आपका वहीं पे रुक जाएगा, आप एक्टिव हो जाएंगे, हेल्थी हो जाएंगे, जो नसों में सुन्नापन था वो आपका ठीक होने लग जाएगा, जो स्ट्रेस, डिप्रेशन, घबराहट होने लगी थी आपको वो भी आपको ठीक होने लग जाएगी, और जो कोई खारिश या कोई जख्म हो गया था वो भी इससे परमानेंट ठीक हो जाएगा। अब लेना कैसे है इसको?
इसको लेने का बहुत ही बढ़िया आसान तरीका है जिससे आप शुगर ठीक कर सकते हैं। इसको लेने के लिए आपने एक चम्मच जो त्रिफला चूर्ण है वो रात को एक गिलास पानी के अंदर भिगो देना है। सुबह उठते ही खाली पेट इस सभी पानी को पूरी तरह हिलाकर एक ब्लेंडर में डाल लें, मिक्सी में डालकर इसको पाँच से दस मिनट घुमाते रहें ताकि त्रिफला का पूरा अर्क है वो पानी के अंदर आ जाए। अब इसको छान लें आप इस सारे लिक्विड को। इसमें से आधा गिलास आप सुबह उठते वक्त पिएं, खाने के पहले ही खाली पेट, और आधा गिलास आपने जब खाना खा लिया रात को सोते समय पिएं। तो आप पाएंगे एक दो दिन के अंदर ही इसका असर शुरू हो जाएगा। आपके फैटी लीवर की समस्या भी रुक जाएगी, लीवर ख़राब नहीं होगा, कैंसर नहीं होगा, गुर्दे नहीं ख़राब होंगे आपके, और प्रोस्टेट आपकी हेल्थी रहेगी, दिमाग में किसी तरह का कोई कैंसर नहीं बनेगा, नसों का सुन्नापन नहीं आएगा। ये चीज़ें आपके साथ होंगी ही नहीं। तो दूसरी वीडियोज़ है चैनल पर ज़रूर देखिएगा और पूरी साइंटिफिकली बेस्ड हम वीडियो बनाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, बेल को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप तक ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन हर रोज़ पहुंचती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।